मैं स्वागत करती हूँ Dark Horse, औघड़ और यार जादूगर जैसे किताबें लिखने वाले साहित्य अकेडमी अवार्ड के विनर श्री nilotpal mrinal जी का। नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका मधु जी।
सर, क्या मूड है आज आपका, और अपना मूड को जो है कुछ कविता के माध्यम से बता दीजिए।
अरे मूड तो खैर अब इतना अच्छा आपका सेटअप है और हम लोग यहाँ बात करने आए हैं तो माहौल इतना जीवंत है, तो यहाँ आके मूड कैसा भी बाहर हो आपके स्टूडियो के अंदर आके तो <laughs> बेहतर हो ही जाता है।
जी।
और आप जैसी बात करने वाली जब सामने हो तो बिल्कुल जो है कि हम लोग एक अच्छे और सकारात्मक वातावरण में बात करेंगे।
Thank you so much.
और कविता आपने कहा तो मैं शुरुआत इस बात से कह रहा हूँ कि आदमी का जो क्या है कि मतलब मन मिजाज तो बदलता रहता है, लेकिन उसके बीच से भी कुछ सकारात्मक निकल के आना चाहिए। तो अभी फागुन आने को है, आप जब फागुन के बाद जब पतझड़ आता है, जब जंगलों में जाएंगी, खास करके Jharkhand, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के जंगलों में, तो पलाश जब झड़ने लगता है तो आपको जंगल में ना एक अजीब तरह की बेचैनी महसूस होगी, लेकिन उस बेचैनी से भी आपको लगेगा कि कुछ बेहतर होने वाला है।
हम्म। हम्म।
मतलब वो निराशा वाली बेचैनी नहीं है, पलाश झड़ रहा है और जेठ की दोपहरी अब आने वाली है, तो इस तरह का एक माहौल जंगल में रहता है। तो वहाँ से गीत मैं बताता हूँ, सुना रहा हूँ आपको। हम्म, हम्म, कि ऐ उदास मौसम उदास नहीं होना, ऐ उदास मौसम उदास नहीं होना, सुख दुख का चलता रहता है अपना जादू टोना, ऐ उदास मौसम उदास नहीं होना, उदास नहीं होना। तो उदास मौसम में भी उम्मीद लिए चलने की बात है, है ना।
वाह सर, बहुत खूबसूरत। जितना खूबसूरत आप कविताएं बोलते हैं, लिखते हैं, उतना ही खूबसूरत जो है आपकी आवाज़ है और आप उतना ही खूबसूरत गाते हैं सर। सर, जैसे आपने उदासी की बात करी, अमूमन माना जाता है कि कवि लेखक थोड़ा सा कोई उदास होगा इसीलिए कवि बन गया या लेखक बन गया। सर, आपकी ज़िंदगी में कोई उदासी है?
ये सब जो है, ये सब सब कुछ होने के बाद का ये सब जो है कि लफाजी है, है ना, कि वो आत्मा में चोट लगा तो मैंने पहला गीत लिखा, और यह जो है कि या मैं तभी लिखता हूँ जब अंदर से कोई लात मारता है मेरे, तो ये सब जो बातें हैं ना, ये मुझे नहीं पता कि इस सब मेरे अनुभव में नहीं आई है जीवन में।
हम्म।
लिखना पढ़ना आपकी रुचि में होता है है ना? और ऐसा भी नहीं है कि कोई मुझसे पूछेगा आप कब कवि बने तो मैं वो दिनांक भी नहीं बता पाऊँगा कि काली अमावस की रात थी, आंधियाँ चल रही थी, तूफान, और रात के साढ़ा साढ़े बारह बजे उन्नीस सौ दो हज़ार तीन में हाँ, रात में एक कविता गूंजी मेरे मन में, और उस दिन मैंने देखा खुद को कि मैं लेखक और कवि के रूप में रूपांतरित हो गया हुआ, मैं दुनिया में निकल गया झोला लेके कविता करने।
हम्म।
ऐसा कुछ भी नहीं है। लिखना पढ़ना, अगर आप पढ़ाई लिखाई करती हैं, थोड़ा फिल्म वगैरह देखती हैं, टीवी वगैरह देखती हैं, तो ये आपकी रुचि अपने आप झलकने लगती है। तो मेरी भी यही थी।
हम्म।
और, और ऐसा नहीं है कि उदासी की कविता लिखने वाले को किसी ने चाकू मारा हो तो ही दर्द की कविता लिखेगा, है ना।
हम्म। सही बात।
आ, मेरी एक कविता का कुछ पंक्तियां हैं कि वो विरह पर कविता लिखने के लिए प्रेमिका छोड़ रहा है, और वो क्या बोलते हैं, वृद्धाश्रम पर कविता लिखने के लिए माँ बाप को वृद्धाश्रम छोड़ आ रहा है, है ना। और क्या बोलते हैं, और तो वो सब लोग माँ बाप, पत्नी, प्रेमिका सब कवि से प्रेम कर रही है, लेकिन कवि सबसे कविता कर रहा है।
हम्म।
तो कवि को इतना भी चालबाज नहीं होना चाहिए कि वो जो कुछ भी कर रहा है वो कविता के लिए कर रहा हो।
सच बात है, सच बात।
ये स्वाभाविक जीवन है।
हम्म हम्म।
हम जो कुछ भी कर रहे हैं सब कविता का कच्चा माल नहीं है।
हम्म राइट सर। सर एक ठीक है, अगर दुख नहीं, ऐसे कोई एक्सट्रीमिटीज़ नहीं है, लेकिन एक हर आम व्यक्ति की ज़िंदगी में, जैसे अगर मैं अपनी बात कहूँ तो एक उथल पुथल ये होती है कि यार कुछ करना है, अब वो क्या करना है, कैसे करना है, कभी लगता है ये करना है, कभी लगता है वो करना है। और मुझे लगता है ये शायद कभी भी संघर्ष ये मन से ख़त्म नहीं होता है, चाहे आप किसी भी मुकाम पे पहुंच जाए तब लगे यार उतना मज़ा नहीं आया, थोड़ा और मज़ा आना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो क्या सर आपको भी ऐसा लगता है?
नहीं, वो हमें और आपको नहीं, हर व्यक्ति का उथल पुथल है।
हम्म।
आप इसको कह पा रही हैं क्योंकि आपके पास कहने का कौशल है या कोई आर्ट फॉर्म है कि आप उसको पन्ने पर उतार दिए, आपने उस पर कहानी लिख दी, कविता लिख दी, आप पॉडकास्ट में बातचीत के जरिए उसको निकाल रही हैं, आप म्यूजिक जानती हैं तो संगीत के जरिए उसको निकाल रही हैं।
हम्म।
उथल पुथल हर व्यक्ति के अंदर है।
हम्म।
जिसके अंदर उथल पुथल है तो महात्मा बुद्ध हो जाएगा।
हम्म।
तो कितना भोपाल में आपको बुद्ध से भेंट हुआ है, या यहाँ से इंदौर जाने पर भेंट हो रहा है, या मुझे पटना में, Ranchi में मुझे मिले, यानी हर इंसान के अंदर उथल पुथल है।
हम्म।
कोई अपने उसी उथल पुथल के धागे को बुन के कुछ रच देता है, ये उसका कौशल है।
हम्म। हम्म।
और ये कौशल अभ्यास से भी आता है और रुचि तो होनी ही चाहिए।
हम्म।
यही बात।
सर नियति में कितना विश्वास करते हैं आप?
नियति में मेरा अधिक से अधिक विश्वास है, लेकिन नियति भी तब जब कर्म उसके साथ चलता रहे।
हम्म।
सोए हुए आदमी का नियति भी उसको छोड़ के निकल जाता है।
कि इसको सोने दो, निश्चिंत होके, तंग मत करो।
जी।
तो नियति भी जगे हुए आदमी के साथ।
हुँ।
जैसे आपको भाग्य ने खूब सारा चावल दे दिया, तो वो चावल भात कैसे बनेगा, चावल कैसे बनेगा, मतलब खाने लायक भात कैसे बनेगा, जब वो आग पे चढ़ेगा।
सच बात।
तो कई बार नियति आपको चावल उपलब्ध उपलब्ध करा देगी, लेकिन कर्म आपको आँच देगा, जिस पर चढ़ के वो चावल भात के रूप में बनेगा, तब आप उसको खा पाएंगे, नहीं तो वो रखा रखा घून लग जाएगा। यानी बहुत भाग्यशाली आदमी का भी कर्म अगर जला हुआ हो
हुँ।
तो वो ऐसे ही रह जाता है।
जी। सर, आपकी एक जो आपकी न्यू बुक है यार जादूगर, तो उसका जो कॉन्सेप्ट है मुझे बहुत ही यूनिक और ब्यूटीफुल लगा। सर उसके बारे में थोड़ा सा जस्ट बताएं, और आप कितना बिलीव करते हैं ऐसे सुपरनैचुरल थिंग्स में?
वो है, वो जीवन मृत्यु के जटिलताओं पर है। मैंने उस किताब को इसलिए लिखा था कि मैं मृत्यु के प्रति खुद को कन्विंस करूं कि मौत आना तो सब कुछ जानते हैं आना है, लेकिन उसके आने पर घबराना नहीं है, वो भी एक ज़रूरी चीज़ है। मैंने खुद को कन्विंस करने के लिए वो किताब लिखी है कि मृत्यु ज़रूरी है और उसका स्वागत करने के लिए खड़ा रहो, क्योंकि वो रुकेगा तो कतई नहीं।
हुँ। हुँ।
फिर भी मृत्यु का तो आखिर मृत्यु है क्यों, उसका महत्व है, वो कोई दुर्घटना नहीं है मृत्यु।
हुँ।
जन्म अगर एक घटना है तो मृत्यु दुर्घटना नहीं है, मृत्यु भी एक घटना ही है जो घटित हो रहा है जन्म होने वाले के साथ।
हुँ।
तो उसके उसी तरह से जैसे कि नौ दिनों तक हम दुर्गा माता की पूजा करते हैं और दसवें दिन नाचते झूमते विसर्जन करते हैं, तो ये जो नौ दिन जीने को मिले हैं उसको हम लोग झूम के जिए और दसवें दिन संयम से भी जिए, व्रत करके जिए, अलग अलग तरीके से जिए, नौ दिन का नौ विधान है उस तरह से जिए और दसवें दिन झूमते हुए विदा हो जाए, यही है।
हुँ। हुँ।
तो उस किताब में मैंने यही कोशिश की है। और अमरत्व की जो अवधारणा है, मैंने उसके खिलाफ वो किताब लिखी है।
हुँ।
अगर व्यक्ति में अमरत्व आ जाए तो व्यक्ति का नाश हो जाएगा, वो किसी काम का नहीं रहेगा।
हुँ।
आप इसलिए दुनिया में सार्थक जीवन जी रहे हैं क्योंकि आपको पता है कि कल मैं नहीं रहूंगी। अगर मुझे पता चल जाए कि मैं चार सौ साल जीऊँगा तो सौ साल तो मैं खैनी लगा के सड़क किनारे टहलूंगा कि अरे अब देखेंगे पचास साठ साल के बाद मैट्रिक पास करेंगे, उसके बाद देखेंगे साठ सत्तर साल के बाद कुछ सोचेंगे, अभी तो जीवन ही नहीं खत्म होने वाला है मेरा।
हुँ। हुँ।
आपको पता है कल ही खत्म हो सकते हैं, इसलिए आप इतना एक्टिव हैं, सक्रिय हैं और एक सार्थक जीवन जीने का हर दिन प्रयास कर रही हैं।
हुँ।
तो इस मामले में मैं मनुष्य को ईश्वर से ज़्यादा बड़ा मानता हूँ। ईश्वर अभी तक अधूरा है, एक अवतार, दो अवतार, तीन अवतार, चार अवतार, पांच अवतार, काम ही नहीं खत्म हो रहा है ईश्वर का।
<laughs>
कल की अवतार का इंतजार कर रहे हैं हम लोग, अभी भी काम बाकी है, लेकिन गांधी का एक अवतार काफ़ी है।
हुँ।
विवेकानंद को दूसरा जन्म नहीं लेना है।
हुँ।
कोई संसार में कहते हुए नहीं मिलेगा विवेकानंद को अभी एक जन्म लेके ये वाला मैटर ठीक करना है।
हुँ।
एक जन्म काफ़ी है। तो मनुष्य के लिए एक जन्म काफ़ी है। और ये भी बात है कि कलाकार की कृति हमेशा कलाकार से बड़ी होती है। आप लियोनार्डो दा विंची का चेहरा देखिए और मोनालिसा देखिए। लियोनार्डो दा विंची बिना नहाए, दतुअन बिना किए, कपड़ा फाटा पहने हुए, हाथ में पेंटिंग लिए हुए मोनालिसा बना देता है और मोनालिसा दुनिया की सबसे अद्भुत कृति बन जाती है। तो ईश्वर वही लियोनार्डो दा विंची है, मनुष्य उसकी कलाकृति है।
हुँ।
किसी भी कीमत पर कलाकार जो ऊपर बैठा है उससे बड़ा उसकी कलाकृति होगी, हम सब उसकी कलाकृतियां हैं। तो कम से कम ईश्वर की कलाकृति को तो इस बात का सौभाग्य मिलना ही चाहिए कि वो सार्थक जीवन जिए और मृत्यु का भी स्वागत करे, ये वो तय है।
सर पर मृत्यु के बारे में इतना कॉन्शियसली आप क्यों सोच रहे हैं या कोई भी क्यों सोचेगा भला?
नहीं सोचते तो हर लोग हैं। मैंने क्यों सोचा? मैंने कोरोना के बाद सोचा, जब चारों तरफ मृत्यु दिखने लगी और चित्कार दिखने लगी, तो उसी दौरान मैंने सोचा था।
हुँ। हुँ। तो इसमें जादू क्या है? जैसे आपकी बुक का नाम है यार जादूगर, तो क्या जादू?
इसी बात को बताएंगे मैंने किताब लिखा है, मैं यहाँ बता दूंगा तो फिर पाठक मेरा बिगड़ जाएगा, इसमें जादू क्या है, जबकि उस पूरी किताब में जादू कम से कम नहीं है।
जी। अच्छा।
हाँ, ये बात है,
तो कहीं न कहीं इसमें यमराज का ज़िक्र है?
वो है, वो उससे भी रिलेटेड है। उसमें ये भी जिक्र है कि यमराज कोई बुराई का देवता नहीं है, कोई वो हैवान शैतान का जो है कि मुखिया नहीं है।
हुँ। हुँ।
इसी प्रकृति और इसी जो पूरे जो सिस्टम है उसमें उसका यमराज एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है।
हुँ। हुँ।
ये भी मैंने उसमें स्थापित करने की, स्थापित तो यह है ही, मैंने अपनी उम्र के लोगों से बात कहने की कोशिश की है।
हुँ।
मैं जो कह रहा हूँ मुझसे बहुत गहन तरीके से लाखों लोग ये बात कह चुके हैं और कह रहे होंगे और सोचते भी होंगे और जानते भी होंगे। मैं अपनी उम्र के लोगों से ये बात कहना चाह रहा हूँ। और ईश्वर और प्रकृति दो चीज़ है। मैंने उस किताब में, ईश्वर एब्सोल्यूट वैसा नहीं है जैसा हम सोचते हैं कि एक ईश्वर बैठे हैं।
हुँ।
बहुत लोग कहते हैं कि अगर ईश्वर है तो गलत क्यों हो रहा है, अगर ईश्वर है तो ऐसा क्यों हो रहा है। भाई साहब, एक आप जाइए एक मंदिर में, वहीं पर एक आदमी आपको ना रेलवे की गैंगमैन की परीक्षा पास करने का विनती करता हुआ मिलेगा, वहीं एक लड़का आईएएस की परीक्षा का विनती करता हुआ मिलेगा, मैं पास कर जाऊं। एक पजामा कुर्ता वाला आएगा, कहेगा मैं विधायक बन जाऊं। उससे ज़्यादा बुजुर्ग धोती वाला आएगा, कहेगा मैं राष्ट्रपति का चुनाव लड़ रहा हूं। आप उस रेलवे की परीक्षा देने वाले से कहिए अगर भगवान ही देने वाला है तो तू ही राष्ट्रपति बनने का क्यों नहीं मांग रहा है भगवान से?
हुँ।
सेम भगवान है तो आदमी क्या बोलेगा, मेरी औकात ही नहीं है।
राइट।
इसका क्या मतलब? ईश्वर उतना ही बड़ा है जितनी आपकी क्षमता है,
वेरी ट्रू. हुँ।
उतना ही बड़ा ईश्वर है जितना आपका क्षमता है। यानी अर्थिंग जितना है उतना ही वोल्टेज ट्रांसफार्मर में आएगा,
<laughs> जी।
और सबका अर्थिंग अलग अलग है। इसीलिए कहता है कि मनुष्य सत्कर्म करे तो उसका काम हो जाएगा। ये जो थ्योरी देते हैं, नहीं नहीं भगवान है तो गलत क्यों हो रहा है? भाई भगवान से गलत नहीं हो रहा है, तुमसे गलत हो रहा है।
हुँ।
तेरा सत्कर्म वोल्टेज बढ़ा देगा। ये सती की ताकत है कि यमराज के हाथ से अपने पति को ले आई।
हम्म।
ये ईश्वरीय चमत्कार है, सती का सत है,
क्योंकि उसने वो बिलीव
वो बिलीव है, उसका सत्कर्म है। तो ये, और ईश्वर प्रकृति का, ईश्वर और मनुष्य दो प्रकृति की ध्वनियाँ हैं, या दो यूँ कहिए कि दो उत्पत्ति है, एक ईश्वर है और एक मनुष्य है।
हम्म। हम्म। जी।
या यूँ कहिए कि प्रकृति ने ईश्वर को स्थापित किया और और ईश्वर ने मनुष्य रचा है।
हम्म।
तो प्रकृति एब्सोल्यूट है, ये भी है। नेचर ताकत है, जो आप बोले natural power, super natural power, तो मैं मानता हूँ प्रकृति सर्वश्रेष्ठ है।
हम्म। हम्म।
प्रकृति के आगे सब प्रकृति की प्रतिध्वनियाँ हैं, ईश्वर हो, मनुष्य हो, जीव हो, जंतु हो, ये बात है।
फिर सर आप क्यों फिर शिव की और काली जी की पूजा करते हैं यदि आप अपने कर्म को ही मानते हैं कि वो ईश्वरीय रूप है?
नहीं नहीं, कर्म ईश्वरीय रूप तो है। मैं इसलिए मानता हूं कि वो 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 ऊर्जा का पिंड है, वो ऊर्जा स्रोत है।
हम्म।
तो कर्म करने वाला कहीं से ऊर्जा लेना क्यों नहीं चाहेगा?
हम्म।
लेना तो चाहेगा। हम जानते हैं कि बिजली से बल्ब जलेगा, लेकिन बिजली कहाँ जा रहा है? पानी से भी आ सकता है, पन बिजली।
हम्म।
तो पानी को टर्मिनेटर में घुमा के फिर बिजली बना रहे हैं ना।
हम्म।
तो ईश्वर, हम मानते हैं ईश्वर या प्रकृति जो भी एक ताकत है, उससे हम ऊर्जा लेते हैं, फिर अपने कर्म से बल्ब जलाएंगे, लेकिन जल धारा लेंगे या ईंधन तुम कहीं से लेंगे, तो वो ईंधन है।
हम्म। जी।
इस ईंधन से एक कर्म आपका टर्मिनेटर में घुमा के उसको बिजली बना देगा और फिर बिजली आपका जो है कि फल निकाल के देगा, आपको फलित मिलेगा।
<laughs> जी।
ये भी बात है। मैं पूर्व जन्म के सिद्ध <laughs>
ऐसा अलंकार तो सर मैंने कभी नहीं सुना, भगवान का, मनुष्य का और ये बिल्कुल ट्रांसफार्मर का। जी, बहुत ही खूबसूरत।
तो यही है।
जी।
सामान्य तौर पे क्या है कि युवाओं के साथ ये भी एक परसेप्शन बना लिया जाता है कि ये सब क्यों सोचेंगे।
हम्म।
अभी मैं मैंने पहली किताब Dark Horse लिखी, वो Mukherjee Nagar में तैयारी करने वाले लोगों की कहानी थी।
हम्म।
तो लोग मुझसे सोचेंगे कि हॉस्टल लाइफ लिखो या वो लिखो।
हम्म।
और मैंने जब औघड़ लिखा तो मैंने पूरा सामाजिक, भारतीय सामाजिक जीवन उसमें लिखा, राजनीतिक जीवन लिखा, उसमें सांस्कृतिक पहलुओं को छुआ जो हमारे समाज में है, हमारे समाज में जो छूटे हुए सामंतवाद के चिन्ह है उसको छुआ, जात पात को छुआ, स्त्रियों की दशा को छुआ, किसानों की दशा को छुआ, है ना।
हम्म।
तो थोड़ा सा वहाँ पर एक बॉक्स टूटा कि नहीं, युवा अपने सोसाइटी को भी देख रहा है अपने समय में।
हम्म।
मैंने यार जादूगर फिर लिखा, वो इसलिए लिखा कि मेरी उम्र के लोगों के बारे में परसेप्शन बदले बुद्धिजीवियों का। मैंने यार जादूगर लिखने से पहले मैंने मैंने भी पचास किताबों जगह जगह अध्ययन किया।
हम्म।
मैं जो आत्मा या ईश्वर पे जो बोल रहा हूँ, मैं मैं उपनिषद को कोट कर रहा हूँ। वहाँ मैं छांदोग्य पढ़ के आया हूँ, मैं भी मुंडको उपनिषद में जो पढ़ के आया, जितना पढ़ के सका, मैं अष्टावक्र गीता पढ़ के वहाँ पर लिख रहा हूँ, गीता पढ़ के लिख रहा हूँ, जितना भी पढ़ सका।
हम्म।
मैं यूरोप के कुछ दार्शनिकों को पढ़ रहा हूँ, मैं निहिलिज्म पूरा शून्यवाद पढ़ रहा हूँ, नास्तिकतावाद पढ़ रहा हूँ, शोपेनहावर को पढ़ के आ रहा हूँ।
जो कह रहा है, मैं नित्य को पढ़ के आ रहा हूँ जो कह रहा है ईश्वर की मरने की घोषणा कर रहा है।
हुँ।
तो मैं पहले ईश्वर की मरने की घोषणा करने वाले का संदर्भ लेके आके तब मैं यार जादूगर में अंत में जाके कहता हूँ कि हाँ ईश्वर है, प्रकृति है, ताकत है, और मैं अंत में खुद को आस्तिक बताता हूँ वहाँ पे।
हुँ।
तो ये है, तो ये पूरा चक्र है वो किताब यार जादूगर। तो
तो सर इतनी सारी आपने किताबें पढ़ी अपनी किताब लिखने को, तो आपको क्या उसमें एक क्रक्स जो आपको लगे यार ये तो सत्य है जो आपको इन किताबों से पढ़ने से पहले नहीं
एक क्रक्स ये निकल के आता है कि पूरा यूरोपीय दर्शन रख दीजिए,
हुँ।
वो सब आपको जूठन लगेगा भारतीय दर्शन का। अब अगर ये मैं बात बोल रहा हूँ, इसको कोई प्रो सनातनी जैसा ये ध्वनि कर रहा होगा, या कोई मुझे यहाँ से कुछ कट्टर हिंदू जैसा कुछ शब्द भी बोल सकता है, या अंधविश्वासी भी बोल सकता है, लेकिन मैं सही कह रहा हूँ कि आप, आप हीगल को जाके पढ़ रहे हैं, आप कांट को पढ़ रहे हैं, आप रूसो को पढ़ रहे हैं, है ना, या जाके फिर मैक्स वेबर को पढ़ रहे हैं पॉलिटिकल साइंस में।
हुँ।
मैं सच कह रहा हूँ कि ये अब मैंने इन जितनों इन, इन सबको जब पढ़ा, तो मैं गीता को जब मैंने पढ़ा, मैंने तो हिंदी ट्रांसलेट ही पढ़ा, मैं संस्कृत नहीं जानता हूँ, तो मैं सच कह रहा हूँ कि मानस और गीता ये दो किताब पढ़ने के बाद मुझे लगा कि यार ये सारा थ्योरी जो ये आप यूरोप में देख रही हैं, और ये तो बाद की चीज़ें हैं, ये सब इसके गर्भ से निकली हुई चीज़ें हैं, मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो भारतीय दर्शन की विपुलता का एहसास नहीं है मेरे उम्र के युवाओं को। हम जो कोट पढ़ लेते हैं ना मार्क्स का और कांट का और हीगल का, तो हमें लगता है कि हम कुछ गजब कर गए, हमने गजब ढा दिया, लेकिन ऐसा नहीं है।
हुँ। हुँ।
आप यहाँ पढ़िए और, और, और आपको तब समझ में आएगा कि अष्टावक्र गीता पढ़िए आप, क्या कोई पाखंड को या कोई माया को क्या काटेगा यूरोपीय दर्शन जो खुद अष्टावक्र खड़ा होके वहाँ पे कर देते हैं।
हुँ। हुँ।
तो ये बात है। तो ये पूरा क्रक्स बस यही बात है कि मेरी उम्र के मैं युवाओं को ये कहता हूँ कि तुम्हारा दर्शन बहुत गहरा और बहुत समृद्ध है, और यकीन मानिए कि दुनिया के बड़े-बड़े दार्शनिकों, दार्शनिकों ने अपने पढ़ाई लिखाई का स्रोत इनको माना है
हुँ। हुँ। सब यहीं से डिराइव हुआ है।
और फिर अपने तरीके से उसको प्रस्तुत कर रहे हैं। हाँ, उसको अपने तरीके से प्रस्तुत कर रहे हैं।
जी।
तो हमारे पास मूल अगर है तो आप उसको पढ़ें।
हुँ।
वो, और ये मैं पढ़ के अपनी, अपने हिसाब से जितना समझ पाया हूँ उतना समझ के बोल रहा हूँ।
राइट सर। सर जैसे आपने लियोनार्डो डी विंची का नाम लिया, मोनालिसा का, मैं हाल ही में अशोक चक्रधर जी से मिली थी और उनसे मैंने बातचीत के दौरान ये पूछा कि सर इतने सालों से आप लिख रहे हैं तो आपका मास्टरपीस क्या है? तो उन्होंने मुझे ये बोला कि मैं अभी बनाऊंगा। तो सर जैसे अभी आपने इतने सारे बुक्स लिखे हैं और आपका जो फर्स्ट बुक है Dark Horse वो ही इतना ज़्यादा फेमस था, तो व्हाट डू यू बिलीव कि आप एक मास्टरपीस बनाएंगे या इनमें ही आपका एक मास्टरपीस है या?
नहीं, ये एक अच्छा और सेट उत्तर है कि मेरा अभी बेस्ट आना बाकी है, तो ये एक स्मार्ट उत्तर है जिसका सब लोग इस्तेमाल करते हैं तो मैं भी कुछ नया क्यों इसमें करूँ?
हम्म।
मैं भी यही कहूँ कि <laughs> मेरा भी अभी बेस्ट आना बाकी है। ये बहुत सेफ़ और बड़ा विनम्र उत्तर होता है। <laughs> तो, तो तो ये <laughs> ये बहुत जो है कि एकदम तय और बड़ा सुंदर सा उत्तर है।
ठीक है सर, मान लेते हैं आपका एक्सेप्ट कर लेते हैं आंसर। जी, जी।
मेरा अभी अच्छा आना बाकी है।
सर जैसे फर्स्ट बुक में आपको इतना ज़्यादा सक्सेस मिला, तो आप एज़ अ क्रिएटर आपको ऐसा लगता है कि मैं जिस चीज़ को जन्म दे रहा हूँ वो इतना फेमस हो जाएगा? क्या मतलब पता चल जाता है कि नहीं हाँ, मेरा काम इस लायक है कि ऐसा होगा?
किताब में नहीं चलता है, गीत और कविता में थोड़ा बहुत चल जाता है, क्योंकि आप वो इंस्टेंट बनाते हैं, तुरंत इंटरनेट पर डालते हैं और तुरंत 24 घंटा में आपको उसका रिएक्शन समझ में आ जाता है।
हुँ।
किताब में आपको नहीं पता होता है कि ये किताब कोई पढ़ेगा या नहीं पढ़ेगा, ये किताब कितनी बांध पाएगी नहीं बांध पाएगी, इसका पता नहीं होता है। कोई फार्मूला नहीं है हिट लिखने का, और किताबें हिट लिखी भी नहीं जाती हैं।
हुँ। हुँ।
किताब बरगद का पेड़ है, वो बोनसाई अल्फांसो आम नहीं है जो गमले में लगाया, पानी दिया और हमको छः महीने में आम चाहिए, गारंटी में लेके आए हम गोवा से,
हुँ। हुँ। राइट।
तो वो है नहीं। किताब तो भाई बरगद का पेड़ है, वो छाया देगा फल नहीं।
हुँ।
तो आप उससे हिट और उस तरह की चीज़ें की उम्मीद नहीं कर सकते। लेकिन उन्हीं किताबों में कोई हैरी पॉटर भी लिख लिखा जाता है, वो हो भी सकता है, लेकिन पता नहीं होता है।
हुँ। राइट। हुँ।
ये बात जेके रोलिंग को भी नहीं पता था कि हैरी पॉटर यहाँ पहुँचे। तो आप लिखते हैं और किताब लिखते वक्त ये दबाव भी नहीं होना चाहिए।
हुँ।
किताब बहुत गहन प्रक्रिया है, बहुत सघन होकर लिखना पड़ता है, गहन होकर लिखना पड़ता है, बहुत बुनना पड़ता है, गुनना पड़ता है। उसके बीच में ये अगर थोड़ा भी अगर ये डर आ गया कि ये कोई पढ़ेगा कि नहीं, ये चलेगा कि नहीं, तो इसी को कहते हैं बाजार का दबाव। किताब बाजार में तो जाएगी और बिकनी भी चाहिए और खूब बिकने का प्रयास करना चाहिए, लेकिन रचना धर्मिता के बीच में बाजार नहीं आना चाहिए।
हुँ।
जब रच रहे हैं तो बच के बच के रचेंगे, फिर खोज के बेचेंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
हुँ।
तो ये बात है, रचते वक्त इससे बचना चाहिए।
जी। जैसे अ, कोई जैसे यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आजकल सारे वीडियोस चल रहे हैं। कोई जैसे लेखक के लिए ये अमूमन माना जाता है कि पहले आपका एक्सटेंसिव रीडिंग होना चाहिए और आजकल सोशल मीडिया की वजह से वो रीडिंग कहीं ना कहीं कम हो गई है। तो आपको क्या लगता है कि over the period of time क्या लेखक ने भी अपना कुछ ये बदला है इनपुट?
नहीं, मैं लेखकों का वीडियो वगैरह देखता हूँ तो आजकल तो फैशन है, पीछे अलमीरा में लोग किताब उताब रखते हैं सजा के, मैं देखता हूँ इंटीरियर वाला ही किताब ले आता है, है ना, इंटीरियर वाला ही किताब ला के रख देता है कि ये मैंने सजा दिया, आप writer है तो अच्छा लगेगा, आप एक कोना किताब का सुंदर लगता है।
जी।
ये तो बड़ा है, आप पढ़ते हैं कि नहीं ये मुझे नहीं पता, लेकिन पढ़ना तो चाहिए। पढ़ना इसलिए नहीं चाहिए कि आप अच्छे लेखक बन जाएंगे, पढ़ना इसलिए चाहिए कि पढ़ नहीं पढ़ेंगे तो ईंधन नहीं मिलेगा सोचने का।
हुँ।
इंजन कितना भी बढ़िया हो, तेल डालेंगे ना उसमें तभी तो गाड़ी चलेगी।
हुँ।
तो मस्तिष्क कितना भी उर्वर हो, कितना भी आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो, कितना भी आपको ईश्वर ने अकेले अकेले ले जाके कोने में बना के तब फिर भेजा हो, बाकी लोगों को स्टाफ से बनवा दिया हो, कहा होगा नहीं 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 मंटू को हम बनाएंगे खुद, लेकिन फिर भी मंटुआ पढ़ेगा नहीं तो सोचेगा क्या।
हुँ। हुँ।
इन सोशल मीडिया में क्या है कि इंफॉर्मेशन प्रमाणिक नहीं है, आप सोच सकती हैं, उससे उससे सोचने वाले लोग दैत्य बन के घूम रहे हैं।
सर सोशल मीडिया तो इतना इनपुट दे रहा है, तो क्या वो रिप्लेस नहीं हुँ।
सोशल मीडिया पर तो चाणक्य के शेर चल रहे हैं, चाणक्य ने शायरी लिखी है। सोशल मीडिया पर ये भी चल रहा है कि सीता माँ जो है कि रावण से कितना नज़दीक थी और जो है दोनों बाप बेटी थी, ये सब भी चल रहा है और बहुत प्रमाणिक तौर पे। हालांकि ये ये बोला जा सकता है कि थी, कई शास्त्र इसको घोषित भी कर देंगे कि भाई वो हल की पुत्री सीता ज़मीन से निकली थी, है ना, और फिर कहाँ रावण का रक्त गिरा था तो वो उनकी पुत्री, कोई थ्योरी है। लेकिन बात कहने का मतलब है कि किताब लेके बैठिएगा तब गहनता से कुछ पढ़ और समझ पाइएगा, उसको तार्किक रूप से सुन पाइएगा।
हुँ।
नहीं तो वही है, मंदिर के नीचे मस्जिद, मस्जिद के नीचे मंदिर,
हुँ। सच बात है।
यही ढूंढेंगे हम लोग। तो इंटरनेट पर नहीं ढूंढना है, किताब से ढूंढिए।
हुँ। हुँ।
किताब कुछ कह रहा है तो वो बहुत सघनता से लिखा गया, प्रमाणिक है। तो इन तो इसलिए किताब पढ़ना ज़रूरी है। और लगता है मुझे कि युवा पढ़ भी रहा है, ऐसा नहीं है, क्योंकि इंटरनेट पर भीड़ बहुत है इसलिए लगता है कि नहीं पढ़ रहा होगा, नहीं पढ़ रहे हैं लोग।
हुँ। सर तो क्या पढ़ें इतनी सारी किताबें हैं, वक़्त इतना कम है, इतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन है।
नहीं, वक्त पहले भी लोग इतना ही जी रहे थे, घंटा किसी का कम नहीं किया गया है कि अब जो है आप 18 घंटा लीजिएगा।
<laughs> जी। हुँ।
अभी तक भी सरकार ने सांस लेने पर रोक नहीं लगाई है। आने वाले युग में हो सकता है ऐसा हो कि उसकी सरकार आएगी तो बोलेगी हम 24 घंटा आपको सांस लेने देंगे, तो कोई कह देगा मैं 26 घंटा दूंगा, 2 घंटा बढ़ा के दूंगा, बजट में हम इतना लाए हैं, कोई 18 घंटा दे रहा है, ऐसा हो सकता है। अभी हमको उतना ही समय मिल रहा है जितना वैदिक काल के ऋषियों को मिलता था।
राइट, राइट।
अभी भी 24 घंटा का ही दिन रात हो रहा है, ठीक है।
हुँ।
तो ये बिल्कुल ये कहना कि हमारे पास समय नहीं है, ये अपनी परेशानी है। समय तो उसी चल रहा है।
सर लेकिन मौत तो आ रही है ना सर नज़दीक, जैसे कि अभी हमने मौत की बात की थी, तो सर कौन-सी किताब पहले पढ़ें?
मौत नज़दीक,
मतलब इतनी सारी किताबें।
जिसका पीछा मौत इतना स्पीड से कर रहा है वो किताब कितना सोचेगा। अगर मुझे ये पता चल जाए कि मेरे पीछे मौत दौड़ा के हमको मारने वाला है, तो हम बैठ के बढ़िया चाट खाइए, किताब पढ़ने के चक्कर में कहाँ है। बढ़िया घेवर उवर खाइए कि मौत हमारे पीछे है। मौत की एक खूबसूरती है कि उसको, उसके बारे में आपको पता नहीं है कि वो कब है।
सच बात
क्या पता आप अट्ठानवे बरस की उम्र में यहाँ पॉडकास्ट करते मुझे मिले और मैं एक सौ छत्तीस छः चार बरस का यहाँ पर आपको आके मिलूँ आपसे, ये भी तो नहीं पता।
सही बात है।
मौत का ये भी तो एक ब्यूटी है कि वो कब आएगा आपको पता नहीं है।
हुँ। हुँ।
यही क्यों मान लेना कि आ गया गेट पे ही है, यही मान लीजिए कि अभी इतना दूर है कि पता नहीं आएगा कि नहीं, इसलिए अनिश्चित है।
हुँ।
हम जो कर सकते हैं वो निश्चित है। पढ़ सकते हैं, पढ़ें, पढ़ते हुए मौत आ जाएगी तो आ जाएगी।
हुँ। हुँ।
वो तो घूमते वक्त भी आ सकती है।
हम्म।
तो इसलिए इतना चिंता नहीं करना है इसके लिए कि समय कम है। समय द्रोणाचार्य के पास भी इतना ही था, विवेकानंद के पास भी इतना था, हमारे पास भी इतना है, तो ये कोई बात नहीं है।
हम्म।
आ, हम अपने आसपास के तंत्र से समय भले कम कर लें, लेकिन जितना यंत्र तंत्र मंत्र से दूर जाएंगे समय बढ़ता जाएगा।
जी।
वो आप कहीं भी लगा सकती हैं, पेंटर पेंटिंग में लगा दे, पढ़ने वाले पढ़ने में लगा दे, खेलने वाले खेलने में लगाएं, कोई बात नहीं।
हम्म। सर आजकल राइटर्स, कवि, अ, सब बहुत ज़्यादा फेमस और ज़्यादा अर्न करने वाले हो गए। पहले थोड़े गरीब <laughs> हाँ, मतलब उनको ऐसा माना जाता था एक झोला लेके <laughs> जी, जो झोला
दलिद्र थे बेचारे, हाँ माने नहीं होते ही थे बेचारे, झोले में उनका जो है, हाँ झोला में उनका नकली दांत रहता था बेचारे का, है ना। और कोई पाठक ला के हलवा दे दिया तो फिर दांत लगा के हलवा खाया, बेचारे का होता ही था, ऐसा ही होता था। और इस देश में ऐसे ही writer को देखने का आदी हो गए हम। इससे इतर दिखता है तो बेईमान दिखने लगता है, लगता है मक्कार है, लेखक नहीं है।
<laughs> राइट सर, तो जी।
क्यों? ये सुखी दिख रहा है, जवान है अभी तक, अभी तक बाल सफ़ेद नहीं हुआ है, दलिद्र नहीं दिख रहा है, ये लेखक नहीं हो सकता, ये कोई बेईमानी गांजा बेचता है किताब में अंदर रख के, ऐसा माना जाता है।
हम्म।
हम आदी हो गए हैं दलिद्र नारायण को देखने के, लेखक को।
हम्म।
तो हिंदी में ये दुनिया बदली है। मैं सोचता हूँ आप प्रश्न पूरा कर ले तो मैं उत्तर और दे दूँ, दूंगा मैं यही उत्तर।
सर आपने उत्तर सब दे दिया मेरा बिना प्रश्न पूछे।
हाँ वही मैं कह रहा मैं वही कह रहा हूँ कि लेखक का दिन बदला है तो ये अच्छी बात है। इसका मतलब है कि समाज अपने लेखकों के प्रति भी थोड़ा सा उदार हो रहा है।
हम्म।
नया युवा जो आ रहा है वो मानता है कि मेरी कहानी वाला लिखने वाला मेरी तरह तो कम से कम हो, है ना, उसका चश्मा मेरे जितना तो हो जिस अपना समय देख सके।
हम्म। हम्म।
तो अब फेमस हो रहे हैं।
हम्म।
मेरी कहानी पर फिल्म बन जाए और वो जो, जो दृश्य दिखा रहा है, जो, जो डायलॉग बोल रहा है वो अगर मैंने लिखे हैं वो हिट हो रहा है, और उसके पीछे जो ब्रेन है जिसकी लेखनी उसको कोई नहीं जान रहा है, वो बस एक सेकंड के लिए ब्लिंक करता है आपको नेटफ्लिक्स पे, वो गायब हो जाता है, लेखक कौन था।
हम्म। हम्म।
अच्छा है कि आज का युवा और समाज अपने ही अपने लेखकों को हीरो बना के फेमस कर रहा है, तो अच्छी बात है।
हम्म।
और थोड़ा खाएगा पिएगा नहीं, आंत में दर्द रहेगा, भूखे तो कितना बोलेगा कितना लिखेगा बेचारा।
जी।
तो दलितता दूर होनी चाहिए, उसका भी एक जीवन है, उसका भी पैसा है। यूरोप वगैरह में नोबेल प्राइज विजेता बैठे रहते हैं लैटिन अमेरिकी देशों में, वहाँ पर लिखना एक प्रतिष्ठा का काम तो है ही, एक आर्थिक स्रोत भी बहुत मजबूती देने वाला है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
हम्म, तो ये बात है। और इंडिया में है कि चार रोटी खा लिया तो लोग दौड़ाने लगेंगे, बेईमान ये तो बाजार के फेरा में फंसा है, क्या लिखेगा, देखते हैं कपड़ा पहन के घूम रहा है, इसको बाघ का छाल पहन के घूमना चाहिए था, ये लेखक है।
सही बात है।
ये स्थिति है। तो ये धारणा बदली है नई पीढ़ी के साथ, तो अच्छा है।
हम्म।
अब आप इसी सोफा पर जो है हीरो को भी बुलाई होंगी, सिंगर को बुलाई होंगी, बड़े अधिकारी आए होंगे, आपने एक लेखक को भी बुलाया है। लेखक को इस बात से क्यों वंचित रखा जाए कि उसको लाइट बत्ती फोकस में आदमी ना देखे, उसको पचास आदमी ना पहचाने, ऐसा क्यों? बेचारा क्या गलती किया है, किताब लिखा है तो।
राइट।
ये किससे कब मेहनत कर रहा है बेचारा? जितना नाच रहा है नाचने वाला उतने हम लोग भी नाचते हैं, दौड़ रहे हैं, तबाह है, परेशान है। तो भाई उसका प्रतिदान तो लेखक को भी मिलना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं।
सर लेकिन चेंजिंग टाइम से ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता जा रहा है कि लाइक वैल्यू जो लेखक की, कवि की जो पहले थी उससे बहुत ज़्यादा एडवांस और आजकल सुपरस्टार और एकदम सेलिब्रिटीज
बिल्कुल। कारण है कि वो प्रभावित करने लगा है लोगों को। सोशल मीडिया का दौर आया है तो वो भी जनमत को प्रभावित करेगा। देखिए हिट वही होगा जो जनमत प्रभावित करेगा, या नहीं तो फिर जो उलुल जुलुल हरकत करेगा।
हम्म।
दो ही दो ही आदमी हिट होता है, या तो उलुल जुलुल हरकत या प्रभावित करे जनमत।
हम्म।
हरकत वाले भी हैं ऐसे, हरकतलूज मुजाहिदीन जो है वो भी ऐसे बहुत हैं जो अपने उलुल जुलुल हरकतों से लोगों की नज़र में आते हैं, तो वो भी कुछ दिन टिकते हैं।
हम्म।
लेकिन जो जनमत, जनमत का मतलब कि जनमत का मतलब केवल राजनीति नहीं, सामाजिक विषय पर और भी विषयों पर, सांस्कृतिक विषयों पर भी जो अपनी बात रखे, लोगों को, लोगों से संवाद करे, वो क्यों नहीं पहचाना जाए समाज में।
सब सोशल इश्यूज। हम्म।
और लेखक तो 24 घंटा जब सोसाइटी पर सोच रहा है, तो भी आप टीवी चैनलों पर देखिएगा, राजनीति पर बात करने के लिए दो पार्टी तीन पार्टी का मुर्गा बुला लेता है लोग, वो आपस में पंख उंख नोचते रहता है वो सब।
हम्म। हम्म।
अब बीच में जो एंकर है इसका पंख बटोरेगा, इसका पंख बटोरेगा, उधर से जूता चप्पल चल रहा है।
हम्म।
लेखक को नहीं बुलाएगा, उसको बोलेगा आपका काम लिखना है। अरे लिखना क्या लिखते हैं हम?
हम्म।
हम नंबर प्लेट लिख रहे हैं गाड़ी का, होर्डिंग लिखते हैं कोचिंग का, समाज लिख रहे हैं ना, राजनीति लिख रहे हैं। तो आपको उस पर बात करना चाहिए, लेखकों से, कवियों से करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
कवि हर विषय पर ओपिनियन दे रहा है, कविता लिख रहा है, तो वो बैठ के अपना विचार भी तो रख सकता है। तो ये धारणा बदलनी चाहिए और इंटरनेट के माध्यम से, पॉडकास्ट के माध्यम से और भी अन्य माध्यमों से ये धारणा बदल रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये है।
सर हास्य कवि या सटायर ये सब चीज़ें हम बहुत सालों, ये बहुत प्राचीन कलाएं हैं। सर आज के डेट में आप एक तो यूथ हैं इसलिए स्पेशली मैं आपसे ये पूछ रही हूँ कि आज के डेट में जब इतना सोशल इन्फ्लुएंस होता है लोगों का, तो कुछ हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा वल्गैरिटी भी कई जगह आ गई है, तो उससे कैसे हम सोसाइटी को बचाएंगे? बिकॉज दिस वल्गर और लोग हंसते हैं, उसको इतना एक्सेप्टेबिलिटी मिलती है, तो इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
है, ये तो प्रैक्टिस में है कि लोग वल्गैरिटी को भी चीयर्स करते हैं और उसका बड़ा उत्साह बढ़ाते हैं। आ, लेकिन मुझे लगता है कि ये हमेशा से है।
हम्म।
जो सील अश्लील का मामला है ना, ये कोई आ, क्या बोलते हैं, ये कोई बॉर्डर खींचने वाली बात नहीं है कि यहाँ से इधर अश्लील रहेगा, इसके इस पार सील रहेगा।
हम्म।
एक व्यक्ति किस परिस्थिति में हंसेगा नहीं पता, लेकिन सवाल ये है कि जो प्रोडक्शन हो रहा है वहाँ पर रोक थोड़ी लगाई जा सकती है, और रोक भी कानूनी नहीं, नैतिकता की, अपनी सोच की, अपने समझ की, ठीक है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ऑडियंस थोड़ा सचेत होना होगा, उसको थोड़ा इन सब चीज़ों का ज़्यादा स्वागत करेगा तो मन बढ़ता है।
राइट।
लेकिन लेकिन मुझे लगता है कि ऑडियंस के हाथ में नहीं है, ऑडियंस बहता पानी है, वो बह ही जाता है बेचारा, है ना।
हम्म।
और मोबाइल ने इतनी बड़ी आज़ादी दे दी है कि जो आदमी आपको साधु दिख रहा है वो भी मोबाइल में रजाई के भीतर क्या देख रहा है आपको नहीं पता है।
हम्म। हम्म।
बेचारा साधु हत्या की वीडियो देख रहा है, क्या पता।
हम्म।
तो आप अपने एकांत में क्या है दुनिया को नहीं पता, और उसी एकांत से तय होता है कि आपका टेस्ट क्या है, क्योंकि अब इंटरनेट पर चीज़ें आने लगी हैं।
राइट।
तो बहुत वल्गर चीज़ें भी हो सकता है कि बिलियन में जाके लाइक हो रहा है। उसका कारण ये है कि हो सकता है कि एक महात्मा, एक महात्मा का अर्थ मैं साधु, हिंदू वाला साधु या मौलवी मुसलमान वाला नहीं कह रहा हूँ, मैं व्यक्ति के तौर पर कि जिसका चारित्रिक निर्माण राष्ट्र निर्माण के काम में आ रहा है, हो सकता है वो भी वल्गरिटी का कोई चीज़ देख के बड़ा प्रसन्न हो रहा है और व्यू बढ़ गया उसका।
हम्म।
तो ये तो व्यक्ति की आंतरिक चेतना से आएगा, इसका कोई अभियान नहीं चलाया जा सकता है।
हम्म। हम्म।
आ, हम ये कर सकते हैं कि आप पढ़े लिखे लोगों से ये हाथ जोड़ के विनती या उम्मीद कर सकते हैं कि लेखक वल्गर ना लिखे, वो अश्लील कॉमेडी ना करे, समाज थोड़ा उसको टोका टोकी करे।
हम्म। हम्म।
जहाँ पर अश्लील कॉमेडी चल रही है, एक आदमी हिम्मत करके बोल दे कि ये महिलाओं के खिलाफ तुमने कहा, ये बात समाज के खिलाफ तुमने कहा, तो यहाँ से ये चीज़ें रुकेंगी।
हम्म। हम्म। सर मूवीज़ और बुक्स के लिए सेंसरशिप आ जाती है, तो इन सब चीज़ों के लिए नहीं आना चाहिए?
आनी चाहिए, इनके वो भी एक उपक्रम है, आनी चाहिए।
हम्म।
कुछ चीज़ें इतनी खुलेआम हो रही हैं, उस पर सेंसर तो होना चाहिए।
हम्म।
लेकिन वही है, अब सेंसर होने पर लोग कहेंगे कला की अभिव्यक्ति पर विराम, और कला की अभिव्यक्ति के कई आयाम, उस पर देखिएगा नया प्रोग्राम चलने लगा, रविंद्र भवन में आ जाएगा, मिंटो हॉल में नया चल रहा है, अश्लीलता पर बहस, पता चलेगा अश्लीलता के पक्ष में यहाँ नारा लग रहा है कि सील अश्लील कुछ नहीं होता, फिर प्राचीन ग्रंथ निकाल के चैटो अश्लीलता का उदाहरण रख देगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो बस पागल हो जी कहेगा भाई ये करना है करो बाबू, हम अपना शट डाउन करते हैं, मोबाइल नहीं देखेंगे, ये यही आप करेंगे अंत में।
हाँ। हम्म।
मैं पहले ही ये बोल रहा हूँ कि आप अपनी चेतना से उसको अस्वीकार कर दीजिए, बात खत्म है। और आप अपना प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए सील चीज़ों का, अच्छी चीज़ों का, और कोशिश करके दिखाइए कि क्या वो हंसा सकता है तो हम हंसा सकते हैं कि नहीं।
हम्म। राइट।
ये हिम्मत करना होगा।
हम्म।
हम बुरी फिल्मों का आलोचना करेंगे, अच्छी फिल्में नहीं बनाएंगे तो दिक्कत है ना।
हम्म।
अच्छी चीज़ें बनाए ना हम, हम यही कर सकते हैं।
सही बात है। सर ऐसे आंदोलन आपने भी कई किए हैं, तो आंदोलन एक विचार को आंदोलन बनाने के लिए क्या लगता है सर?
हिम्मत लगता है, इसके अलावा कुछ लगता उगता नहीं है बस।
हम्म।
और हिम्मत इस तरह से कि हो जाएगा, कर सकते हैं, तो हिम्मत लगता है, कुछ साथी लगते हैं और कुछ दिन लगता है, यही है।
हम्म। हम्म। सही बात है। सर ये आपने अलग कोई सपना देखा था, आज आप एक अलग ही मुकाम पे हैं, जो कि बहुत ग्रेट है उस चीज़ से। तो सर क्या बिलीव करते हैं आपकी ड्रीम्स को बदलते रहना चाहिए कि डिफरेंट एज पे या डिफरेंट सिचुएशंस में?
खुद बदल जाता है वो, जब मारता है, जब लात पीछे से परिस्थिति, तो खुद ही सपना अपना इधर उधर छितरा जाता है, फिर नया आता है।
हम्म। हम्म।
हम लोग तो उस दौर के बच्चे हैं और ऐसे परिवेश से आए, हम लोग गांव देहात से आए तो कोई सपना उपना नहीं था, मिशन था।
हम्म।
मिशन भी बहुत कड़ा नहीं, कहीं नौकरी कर लें, ये सपना उपना नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
सपना तो आदमी जब कुछ समृद्धि जुगाड़ कर लेता है ना, जब कुछ साधन जुगाड़ लेता है ना, तब सपना का बिल्डिंग खड़ा करता है कि इतना हमारे पास साधन है, इससे भी सपना देखा जा सकता है।
हम्म। हम्म।
आम आदमी मिडिल लोअर मिडिल क्लास के बच्चे, साधारण गांव देहात कस्बों के बच्चों के पास सपना कहाँ होता है? उसके पास तो टास्क होता है, टास्क जाकर परीक्षा पास करके नौकरी लेके आओ। टास्क को सपना का नाम क्यों देते हैं हम लोग? सपना मैं अब देख रहा हूँ कि मेरी दस लाख किताब बिक गई, मुझे बुकर मिल जाएगा क्या?
हम्म।
एक दिन इंटरनेट की दुनिया पर ऐसा है, जैसे ही हिंदी के किसी लेखिका को, गीता श्री जी को बुकर मिल गया, तब हिंदी का कोई writer सपना देखे कि एक दिन ये भी साकार हो सकता है।
हम्म।
तो गांव देहात के साधारण बच्चे और बच्चियां सपना उपना नहीं देखते हैं, इनको ये सब ग्लोरीफाई में कि वो बेचारे बहुत संघर्ष कर रहे हैं, उसको टास्क दिया गया है, टास्क को सपना नहीं बोलने का।
सर यूपीएससी को इतना ग्लोरीफाई क्यों करते हैं और बहुत ज़्यादा बर्डनड बच्चे महसूस करते हैं?
पगला गए लोग, बौराए हुए हैं लोग, और क्या फालतू बौराए हुए।
यूपीएससी निकाला तो आप दिमागदार हैं, नहीं निकाला तो आप बेकार हैं, ऐसा थॉट क्यों है और इसको कैसे चेंज करें?
Dark Horse में, Dark Horse मेरी किताब में एक पंक्ति है कि जरूरी नहीं जो सेलेक्ट हो वो करेक्ट हो।
हम्म।
इंटरनेट पर जब भी कोई ऑफिसर गड़बड़ करता दिखेगा तो आपको ये लाइन इंटरनेट पर वायरल दिखेगी।
हम्म।
ये Dark Horse की लाइन है कि ज़रूरी नहीं कि आप सेलेक्ट हो तो करेक्ट हो।
हम्म।
तो कोई भी परीक्षा आपको करेक्ट घोषित नहीं करता है, उस परीक्षा में सेलेक्ट घोषित करता है।
हम्म।
और ये बोलना कि जो उस परीक्षा में वो है वही दिमागदार है, तो देश का प्रधानमंत्री तो कभी पीटी दिए नहीं है।
हम्म।
अब बोल के देख लें पीटी पास वाले, उनको तुम्हारे पास दिमाग नहीं है, हमारे पास दिमाग है।
<laughs> बिल्कुल।
देश का होम मिनिस्टर भी कभी प्रीलिम्स नहीं दिया है।
हम्म।
मैं जहाँ बैठा हूँ यहाँ के चीफ मिनिस्टर भी कभी नहीं दिए होंगे।
हम्म।
बिन दिमाग चल रहा है पूरा दुनिया। और मजे की बात यह कि ये लोग जो बोलते हैं दिमाग वाले वही करते हैं, अपना बिना दिमाग लगाए, है ना।
सच बात।
यानी जो भी एग्जीक्यूटिव को जो भी व्यवस्थापिका टास्क देती है उसको ही बिना दिमाग लगाए करना होता है।
हम्म।
कई बार ज़्यादा दिमाग लगा दिए तो साइड हो जाए, तो कहाँ ये बात।
हम्म। हम्म।
तो ये प्रतिभा एग्जाम से नहीं तय होनी है।
हम्म।
जो कलाकार है वो बिना दिमाग के कला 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 का प्रदर्शन कर रहा है, इतना कुछ रचा जा रहा है। वैज्ञानिक बिना दिमाग के, बिना यूपीएससी की वैज्ञानिक है तो कुछ नहीं है। वो जो नासा में बैठा है वो नशा में बैठा है,
<laughs>
तो ऐसा नहीं है ना। <laughs> तो, तो इसीलिए है जो इसरो के वैज्ञानिक है वो क्या है, वो दूसरों तीसरों लाइन से आए हैं।
राइट। हम्म।
ऐसा नहीं है, हमने अपने समाज में ये बना लिया है। उसका कारण थोड़ा इंटरनेट इंटरनेट भी है। पटवारी की परीक्षा पास हो जाइए, इतना गेंदा का माला यहाँ तक लगा रहेगा, लिखेगा जिले में हर्ष, दीपक ने किया पटवारी की परीक्षा में पास, <laughs> जिले में हर्ष का माहौल। तो ये अखबार वाला जिले में हर्ष अगर पटवारी की परीक्षा में दिलवाएगा तो यूपीएससी भगवान नहीं बनेगा।
सही बात।
पटवारी इस जिला में हर्ष आप पैदा कीजिएगा, फिर इंटरनेट पर कहेगा कि पटवारी बन के जब गांव पहुंचा प्रधान ने किया स्वागत, ढोल नगाड़ों से हुआ स्वागत। तो आप खुद ही इसको इतना ग्लोरीफाई जब समाज में करिएगा तो बौराएगा ही। आजकल कई लड़का सेलेक्ट सेलेक्ट होने के बाद अपना ब्लॉग बना रहा है कि वो कैसे खाता है, कैसे जीता है, कैसे दांत काटता है, उसका खून का रंग कैसा है। यूपीएससी सेलेक्ट होने के बाद पहले लाल था, अब हरा में ब्लू का छापा आ गया है, पता नहीं। ये लोग ना तांडव करता है, नीचे लिखता है कमेंट में, भैया मैं आपके जैसा बनना चाहता हूँ, भैया आपका वीडियो देख के मुझे गर्व होता है। ये जो भैया सबको जो गर्व करने वाला ये सब लड़का यही सबने बनाया है बेचारा। और वो वीडियो बनाएगा, अगले अगले वीडियो में मैं दोस्तों बताऊंगा कि यूपीएससी के लिए कैसे खिचड़ी बनाया जाता है, मैं खाऊंगा, मैं आपको उस कमरे में ले चलूंगा जहां मैं संघर्ष करता था। लड़का इंटरनेट पर दौड़ रहा है उसके पीछे संघर्ष का कमरा देखने। ये सब जो इंटरनेट का नौटंकी आया है, इससे बढ़ गया है हाइप, इसको तोड़ तोड़ना होगा।
हम्म। Right.
अलग अलग क्षेत्र के लोग भी दिखाएं, हम लोग भी दिखाएंगे, आओ मैं दिखाता हूँ जहाँ पर मैंने Dark Horse लिखा था, इतना गड्ढा हो गया, मैं समाधि में बैठ के लिखता था। हम भी नौटंकी करेंगे तो हमरो बढ़ जाएगा, लेखक के बारे में लोग ऐसा सोचेगा। इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है, यूपीएससी आखिरी मुकाम नहीं है ये।
So it's all the drama that created.
हाँ, वो एक, वो भी एक नौकरी है। आपने नौकरी करने वाले का दुख नहीं देखा है या देखा ही आप खुद नौकरी में, तो आप बताइए।
खुद ही सरकारी नौकर है।
जो नौकरी में है उनका अलग दुख है, जो नहीं है उनका अलग दुख है। तो ये तो अंत नहीं है।
सच बात है।
दुनिया जिसे कहते हैं माटी का खिलौना है, पा जाओ तो मिट्टी है, ना पाओ तो सोना है। जो पा लियो मिट्टी है, उस फिर नया चीज़ का सपना देखना है। कतिल सिपाही ने लिखा है, दुनिया जिसे कहते हैं माटी का खिलौना, तो वही बात।
सर, writer सबसे हर चीज़ का क्रक्स है, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, उसका भाषण कोई writer लिखेगा, चाहे कोई मूवी हो, उसकी स्क्रिप्ट किसी ने लिखी होगी, स्टोरी लाइन किसी ने लिखी होगी, तो हर जगह, या गाना हो, कविता हो, writer is the main thing. फिर भी वो इतना अंडररेटेड क्यों रहता है?
इस बात को उठाइए आप लोग, है ना। ये चिंता तो हम लोग को भी है, इस चिंता में बाल झड़ा जा रहा है कि ऐसा क्यों है, है ना। वही है कि एक्सपोजर जो पर्दे के सामने दिख रहा है उसका आकर्षण अलग है, पर्दे के पीछे वाले का आकर्षण तो कम होता ही है।
हम्म।
तो लेकिन अब दौर बदला है, साधन बदले हैं, तो अब writer भी पर्दे के सामने आने लगा है।
हम्म।
वो अपनी बात जो लिखता है वो कहने भी लगा है, कहने की उसके पास अपनी एक संवाद अदायगी भी है।
हम्म।
कभी जो है गा के गीतों को सुना रहा है, पहले लिख के दे देता था, लिख के दे देना और गा के सुना देना, तो वो अपनी अदायगी अपनी प्रस्तुति से अब पर्दे के सामने आने लगा है।
हम्म। हम्म।
तो अब वो पहचान में आने लगेगा, अब वो लोगों को दिखने लगेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये वक्त बदला है और उसके पास साधन भी है, इंटरनेट है।
हम्म।
इंटरनेट ने पर्दे के पीछे के इस मूल व्यक्ति को सामने ला के रख दिया है।
हम्म।
अब वो इस तौर पे भी खुद को मांझे कि अपने की प्रस्तुति कैसी रखनी है, कैसे प्रस्तुत करना है, तो वो जाना जाने लगेगा।
हम्म।
आप
तो राइटर्स के जनरली इंट्रोवर्ट माने जाते हैं कि वो इतने अच्छे, उम, मतलब स- अ, वक्ता नहीं होते जितने अच्छे वो लेखक होते हम्म।
ऐसा हो भी सकता है। ऐसा नहीं है कि हर writer बोलने में अच्छा हो या हो, ऐसा हो सकता है।
हम्म। हम्म।
गूँगा भी लेखक हो सकता है ना, जिसके पास जबान ही ना हो, ईश्वर का दिया हुआ, वो भी तो एक विचार।
हम्म।
तो इसलिए वो हो सकता है ऐसा।
हम्म।
लेकिन अब ठीक है, अगर जो इस तरह से अपने विचारों को नहीं आगे लाना, तो जो लोग बोल रहे हैं उनका दायित्व को बता सकें, जो कि पर्दे के पीछे जो लोग मेरे से श्रेष्ठ लिखने वाले हैं, जो बोल नहीं सकते हैं, वो भी इस दुनिया में हैं। तो ये हम लोगों का काम है, ये हम लोगों की मुहिम है कि हम अपने समाज के अच्छे लेखक जो नहीं पर्दे के सामने जा रहे हैं उनके बारे में दुनिया से बात करें, उनको लेके जाएं।
हम्म। हम्म।
जैसे मैं एक अभी एक आज के युग के एक सबसे मतलब हिंदी की पंक्ति के सबसे बड़े लेखक के का मैं अभी नाम लेके उन, उनकी भी बात कहने जा रहा हूँ, विनोद कुमार शुक्ल।
हम्म।
अब विनोद कुमार शुक्ल जी आयु हो गई है उनकी, वो मंचों पर नहीं जा रहे हैं, वो अपनी बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन विनोद कुमार शुक्ल की रचनाओं को सामने लाना और विनोद कुमार शुक्ल जी का नाम लेना, अपनी पीढ़ी से उनका परिचित कराना मेरा दायित्व है।
हम्म।
ये मुझे करना चाहिए।
हम्म।
अगर मैं मंचों पर जा रहा हूँ, मुझे अगर ये अवसर मिला है तो, तो ये बात है।
हम्म।
तो इस तरह से आप अपने वक्त के लीजेंड को, अपने वक्त के बड़े लोगों को जो पर्दे के सामने या तो हिचकते हैं जाने से, परहेज करते हैं या नहीं जाते हैं, तो उनका नाम लेके वो लोग जाएं।
हम्म। हम्म।
जो लोग जा रहे हैं सामने तो हम लोग लेते हैं नाम, हम लोग कहते हैं कि अपनी पीढ़ी से कि भाई तुम उनको पढ़ के देखो, वो क्या है, वो क्या चीज़ है, उनके पास कैसी चीज़ें हैं।
हम्म।
तो ये बात है।
हम्म। सर, writer का इतना पावर, अ, मतलब क्यों होता है? कह, कहा जाता है कि तलवार से बड़ा हथियार एक कलम होती है, अ, तो आज की दुनिया में क्या writer ही एक्टिविस्ट भी है?
नहीं, writer एक्टिविस्ट तो है। देखिए, तलवार किस पर चलेगी ये विचार तय करता है।
हम्म।
तलवार का तो अपना पाँव हाथ है नहीं, तलवार का अपना दिमाग भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
विचार तय करता है कि तलवार सब्जी काटेगा कि आदमी काटेगा, आदमी काटेगा तो किसका काटेगा, तेरा काटे कि मेरा काटे, इस रंग का काटे कि उस रंग का काटे।
हम्म।
कहने का मतलब है सब विचार से ही तो कंट्रोल है, सब विचार से ही, विचार ही नियामक है, तो वही है। और दूसरा ये कि एक लेखक एक एक्टिविस्ट तो होता ही होता है, क्योंकि अगर एक लेखक समाज में सक्रिय तौर पर अपनी राजनीति को देख रहा है, आसपास के समाज को देख रहा है, तो वह केवल देख नहीं रहा है, उसका काम केवल लिखना नहीं है।
हम्म।
आज का युग इतना अगर तेज़ी से बदल रहा है तो वो अपनी भूमिका भी बदली हुई भूमिका में मांग कर रहा है अपने लिखने पढ़ने वालों से भी कि आप भी सक्रिय होकर आइए, क्योंकि इंटरनेट के बा-, बहाव में, बाढ़ में बहुत ग-, जो है कि नकारात्मक विचार बहुत लोगों में घुसा कर और उनको मानव बम की तरह प्रस्तुत किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
ऐसे में अगर लेखक सिर्फ कमरे में बैठ के लिखेगा और कहेगा कि मैं ज़मीन पर उतरने से डरूंगा, तो वो बेईमानी करेगा अपने युग के साथ, क्योंकि जो लोग उसको मानव बम बना रहे हैं वो सक्रिय हैं ज़मीन पर, और जो कह रहा है कि मैं समाज के हित में लिख रहा हूँ, दरवाज़ा बंद किया हुआ, उसका छिटकनी इतना मोटा लगा लिया है, लिंक का ताला खुल ही नहीं रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसको बाहर आना होगा, ज़मीन पे आना होगा।
हम्म।
ये उस युग का धर्म है, ये युग धर्म है कि जो लिख रहे हैं, बोल रहे हैं, वो ज़मीन पर लड़ें भी।
हम्म। लड़े भी।
मैं आंदोलन का गीत लिखूं और आंदोलन में भाग जाऊं कि के बाप रे बाप, पुलिस का डंडा मारता है, प्लास्टिक वाला बेंत से दाग भी नहीं होता है, मेडिकल में पता नहीं चलेगा मार।
हम्म।
अगर ये मैं बोलूं और मैं ऊपर चढ़ के छत से यार खाली गीत गा दूं माइक लेके और आग में घी डाल के युवाओं को कहूँ आगे युवा तुम आगे बढ़ो, हम तीन किलोमीटर पीछे तुम्हारे साथ हैं, तो फिर तो गड़बड़ है।
हम्म। हम्म। गड़बड़।
जाना होगा, लीड करना होगा। कोई आपको वैचारिक नेतृत्व दे रहा है तो उसको भौतिक नेतृत्व आपको देना आपका धर्म है।
हम्म। सर आपने जो आंदोलन किया उसमें आपने क्या एक मेन वो रखा था, भाषण या कविता या कुछ?
नहीं, मैं तो अनशन पर बैठा था, यूपीएससी के खिलाफ आंदोलन किया सी सेट का।
हम्म।
उसके पहले उम्र बढ़ाने की, उम्र सीमा बढ़ाने की और अटेम्प्ट बढ़ाने का।
हम्म।
उम्र सीमा और अटेम्प्ट बढ़ाने की जो का जो आंदोलन था वो कांग्रेस के समय में हुआ था 2013 में, वो सरकार के द्वारा मान लिया गया था।
हम्म। हम्म।
और 2014 में सी सेट क्वालिफाइंग करने का आंदोलन हुआ नई सरकार में, जो बीजेपी की सरकार नई सरकार थी उसमें, उसको भी एक साल के बाद मान लिया गया। दो आंदोलन यूपीएससी के संस्था जैसे संस्था के सामने हम छात्रों ने किया और दोनों में हम लोगों को सफलता मिली, बिना किसी संगठन के, बिना किसी पार्टी, बिना किसी झंडा के।
हम्म।
एक विचार था कि भाई लड़कों के साथ न्याय होना चाहिए, लड़कियों के साथ न्याय, छात्र प्रतियोगी छात्रों के साथ न्याय होना चाहिए।
हम्म।
बहुत ईमानदारी से लड़ाई लड़ी, हजारों लाखों लड़के उसमें शामिल हुए।
हम्म।
मैं अनशन पर बैठा था, मैं और मेरा एक साथी अनशन पर बैठे थे हम लोग नौ दिनों तक Mukherjee Nagar में। देश भर के सैकड़ों सांसद वहाँ आके उन्होंने अपनी बात कही, हर पार्टी के, हर दल के लोग।
हम्म।
और मध्य प्रदेश में अभी कई आ, आ, जो केंद्र में मंत्री थे, अब राज्य में यहाँ मंत्री हैं, उन लोगों ने भी बड़ा सपोर्ट किया था। खास करके प्रहलाद पटेल जी हैं, ये इनसे मेरी मुलाकात उस समय में हुई थी। तो हिंदी पट्टी के ये लोग थे, ये लोग सरकार में अपनी बात रख रहे थे, है ना। और दूसरी पार्टी के, कांग्रेस के भी, सपा के भी कई लोग, राजद के लोग, रघुवंश प्रसाद सिंह बिहार के हैं, अब नहीं रहे वो इस दुनिया में, उन्होंने बहुत सपोर्ट किया था। तो बीजेपी के लोग उस समय मुरली मनोहर जोशी जी, उन्होंने हम लोगों की बात पहले 2014 में रखी थी लोकसभा में।
हम्म।
तो हर पार्टी के लोगों ने, मुलायम सिंह यादव जी ने हमारी तख्ती लेकर वो बैठे हुए थे कि भाई सी सेट को हटाना है।
हम्म।
तो वो उस तरह से उस स्तर का वो आंदोलन था जहाँ पर बात ये लोग रख रहे थे हमारी बात।
हम्म।
तो उस योगदान को नहीं भूला जा सकता। उसमें सभी राजनीतिक दलों ने सहयोग किया और आंदोलन ऐसे ही चलता है, वो सफल भी रहा।
राइट। तो यूपीएससी तो खैर काफ़ी ट्रांसपेरेंट और अ, अ, इस तरह की संस्था है, पर जब हम स्टेट सर्विसेज में आते हैं तो काफ़ी धांधली होती है और आपने उसके प्रति एक गाना भी लिखा है, तो वो हम चाहेंगे कि आप उसको सुनाएँ।
<laughs> स्टेट में क्या है, आ, हाँ धांधली का पेपर लीक की अभी बहुत जो घटनाएं अभी आप देखेंगे वो राजस्थान में भी हुआ था, मध्य प्रदेश में भी, आ, अभी Jharkhand में तुरंत अभी हुआ है और उत्तर प्रदेश में।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और ये ना कोई राजनीतिक बात नहीं है। Jharkhand में देखिए Jharkhand मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस की सरकार है, उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार है। राजस्थान में जब पेपर लीक हुआ था तो वह उस वक्त कांग्रेस की सरकार थी, अभी भाजपा की सरकार है। यानी कि पेपर लीक जो है सरकार निरपेक्ष घटना है, सरकार किसी की भी रहे, सिस्टम ही लीक है।
जी, जी। हाँ। सिस्टम ही।
तो जब सिस्टम ही लीक है तो वो उस लीकेज को बंद करना होगा। सुलेशन किसका लगेगा, कौन साटेगा, <laughs> ये तय करे, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो लेकिन सिस्टम लीक है तो ये है। तो उस पर मैंने अभी एक गीत गाया, बहुत वायरल है वो। हाँ, मुझे लगता है कि अड़तालीस घंटे में वो पंद्रह मिलियन से ज़्यादा मेरे इंस्टाग्राम पर उसके व्यू हैं अभी अड़तालीस घंटे में।
हम्म। हम्म।
हाँ, वो गीत इसलिए मैंने गाया, बहुत मैंने उसको एक पॉपुलर गीत के द्वारा मैंने उसके दर्द को कहा है आ, कि मेरी नौकरी के द्वार कब खुल पाएंगे कौन बताएंगे, है ना।
हम्म।
एक बेचारा एक विद्यार्थी जो है वो अयोध्या जा रहे हैं, लोगों से कहता है कि आप लोग जा रहे हैं तो मेरा भी दर्द राम जी से कहिएगा, क्योंकि जब पूरी दुनिया का दुख वो हर रहे हैं और पूरा प्रकृति जो है राममय है, तो हम भी अपना दुख दर्द मुखिया जी को सुना के क्या करेंगे, सीधे रामलला को सुनाते हैं।
हम्म। हम्म।
इसलिए वो गीत गा रहा है कि मेरी नौकरी के द्वार कब खुल पाएंगे कौन बताएंगे, कहना राम जी से हालत नहीं ठीक है, हर परीक्षा का पेपर हो जाता लीक है, कि ऐसी धांधली से मुक्ति कब पाएंगे कौन बताएंगे, पहले वेतन से अयोध्या धाम जाएंगे कब जाएंगे। तो ये जो विद्यार्थियों का दर्द है, है ना, और ये विद्यार्थियों का दर्द मैंने गाया है, उसको विद्यार्थी इसको एक सवाल बनाकर आज उठा रहा है, चाहे वो Jharkhand में जेएमएम और कांग्रेस की सरकार हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार हो, चाहे राजस्थान में पहले कांग्रेस और अब बीजेपी की सरकार हो।
हम्म।
तो जहाँ भी पेपर लीक की घटनाएं होंगी वहाँ तो ये पूछेंगे कि हर परीक्षा का पेपर क्यों हो जाता लीक है।
हम्म।
तो ये बात।
ये तो कोई भी पूछेगा सर, पर इतने खूबसूरत तरीके से जिस तरीके से आप <laughs> पूछते हैं वो तो कल्पना के परे है सर।
अरे ये पूछना भी बड़ा खतरा है, कुछ लोग ट्रोल करते हैं इसी पूछने पर, है ना।
हम्म।
हाँ, लेकिन ठीक है, हम लोग अपना काम कर रहे हैं, ट्रोलर भी भाई अपना ही काम ही कर रहे हैं, तो वो ठीक है, सब कुछ अच्छा है।
हम्म। वो भी ज़रूरी है, हर publicity is a good publicity.
हाँ हाँ, <laughs> नहीं, पब्लिसिटी नहीं है तो मुद्दा है, क्योंकि आप जब मुद्दा पब्लिक के लिए उठाएंगी, मुद्दा जब छात्रों के लिए उठाएंगे तो छात्र मुद्दे को उठाते हैं तो उसके नीचे आप ऐसे ही लग जाते हैं, क्योंकि वो आपके कलम से गलती से निकला है।
जी। बिल्कुल। हम्म।
तो, तो यही बात है।
राजनीति की तरफ भी रुख करेंगे सर आप?
ये सब कर रहे हैं, सब राजनीति ही है, लोगों के परिभाषा के हिसाब से अगर देखा जाए तो।
हम्म।
चुनाव लड़ना राजनीति केवल नहीं है, चुनाव लड़ना ही केवल राजनीति नहीं है।
हम्म।
ये बात हम लोगों को, मतलब हमारे समय के युवाओं को स्पष्ट हो जाना चाहिए।
हम्म।
हमें जिस भी क्षेत्र में थोड़ी बहुत सफलता मिलती है हम उसका डेस्टिनेशन चुनाव को मान लेते हैं।
हाँ।
अच्छा क्रिकेटर, उसका पर मोक्ष कब मिलेगा? जब वो चुनाव लड़ लेगा। बहुत बड़ा अभिनेता, उसको मोक्ष कब मिलेगा? जब वो चुनाव लड़ लेगा। बहुत पॉपुलर गायक, कब वो उसको मोक्ष मिलेगा? जब वो चुनाव लड़ लेगा। बहुत पॉपुलर हीरो हीरोइन, कब मोक्ष मिलेगा? जब वो चुनाव लड़ लेगा। भैया चुनाव मोक्ष नहीं है। जैसे विद्यार्थियों का मोक्ष यूपीएससी नहीं है, तो मानव का मोक्ष चुनाव नहीं है, है ना। चुनाव यात्रा है, कुछ लोग उस यात्रा में हैं, कुछ लोग नहीं हैं। राजनीति अलग चीज है।
हम्म।
मैं राजनीति भी नहीं कहूंगा, राष्ट्रनीति।
हम्म।
अपने राष्ट्र के बारे में सोचना, अपने देश के बारे में सोचना, उसकी नीतियों पर सोचना, उसकी नीतियों पर बोलना, ये महत्वपूर्ण है।
हम्म।
तो हम राष्ट्रनीति के लोग हैं। एक जो चुनावी राजनीति है वहां पर नहीं है।
हम्म।
कल हो सकता है उस प्रक्रिया में मौका लगे हम हो भी जाएं, नहीं लगे ना भी जाएं, लेकिन वो मोक्ष नहीं है।
हम्म। हम्म। जी, तो ये मोक्ष का रास्ता तो नहीं है।
हाँ, ये मोक्ष का रास्ता नहीं है।
जी।
मैं तो बाप रे मैं देखता हूँ कई लोग, अब कोई डीजीपी है वो विधायक का चुनाव लड़ना चाह रहा है।
हम्म। हम्म।
जो राज्य के पुलिस का महामुखिया वो विधायक का चुनाव लड़के क्या करेगा?
सच।
देना क्या चाह रहा है सोसाइटी को जो इतना कुछ दे चुका है।
हम्म। हम्म।
पता चला कि कोई अरबों अरबपति उद्योगपति है, अरे वो तो वैसे फंड दे के लोगों का कल्याण कर सकता है। बिना आंख वाला का आंख दे दे, नकली बढ़िया लगवा दे, बिना हाथ वाला का हाथ कैंप लगा दे बढ़िया बनवा के कंपनी का, बिना जो कि तेजाब एसिड अटैक वालों के लिए हॉस्पिटल खुलवा दे, कुछ भी कर सकता है ना।
राइट। हम्म।
अरबों रुपया है। नहीं, कहता है एमएलए बनेंगे।
हम्म।
एमएलए बन के तुम क्या करोगे? दो गो शौचालय का तुमको अधिकार है, इससे ज्यादा तुम काम नहीं करवा सकते हो। एगो पीसीसी रोड ढलवा सकते हो, इससे ज्यादा तुम क्या कर सकते हो देश में?
हम्म।
एमएलए कौन विष्णु भगवान होता है? लेकिन नहीं, बंडी इसी तरह का बंडी इससे मांगा, हम लोग का तो सस्ता वाला है और हमारा तो एक ही कलर, दो तीन कलर है, सतरंगी कलर, बंडी, हाथ जोड़ना, गेंदा का माला, पच्चीस तीस गाड़ी, वो भी अपने पैसा से बेचारे का, है ना।
हम्म। <laughs>
<laughs> अपना जुगाड़ किया हुआ आदमी, भैया अमर रहे, जिंदे में कहेगा भैया अमर रहे, जब तक इधर वाला चांद रहेगा भैया का नाम रहेगा।
हम्म।
तो ये सब, ये आनंद लेना है कि उद्योगपति को लगता है कि आनंद नहीं मिल सकता है। सेवा अगर मूल है तो सेवा तो भैया जिसको अरबों रुपया पता है ना, राज्यसभा जाना चाह रहा है, राज्यसभा में जाकर राष्ट्र सेवा कैसे करेगा, हमको नहीं आइडिया है।
हम्म।
तब तो इसीलिए राजनीति मोक्ष नहीं है।
हम्म।
कर सकते हैं कोई भी, आप भी कर सकती हैं, हम भी कर सकते हैं। चुनावी राजनीति में भाग लेना सबके लिए आज़ादी है, लेकिन कैसे ले लीजिएगा? एक लेखक कहाँ से लेगा? हम लोग को बिस्कुट खाने का पैसा मुश्किल से होता है, राजनीति ऐसे हो जाता है। कई इंटरनेट पर जो लोग आजकल हिट हैं उस तुरंत राजनीति का बात करने लगते हैं। अरे कहाँ से लाओगे दस करोड़ रुपया?
सच बात।
राजनीति में हारने के लिए भी दस करोड़ रुपया चाहिए, जीतने के लिए छोड़ दीजिए, चुनाव हारने तक भी पाँच दस करोड़ रुपया चाहिए कि ये इतना लगा के मैं हार गया।
हम्म।
तो आजकल राजनीति बदल गया, बाहुबल, पैसा का बल, है ना, ये सब भी चाहिए।
हम्म।
तो अभी लेखक आदमी सब कहाँ से लाएगा? हम लोग तो भाई बेचारा इतना भूखने पर, अभी आप जो है कि सैंडविच खिलाई हैं तो इतना बोल पा रहे हैं, फिर जाके भी खिचड़ी खाएंगे तो फिर दूसरा पॉडकास्ट में हो सकता है बोलेंगे।
हम्म।
हम लोग कहाँ से लड़ेंगे? हम लोग लड़ेंगे, हम अपनी कलम से लड़ रहे हैं, हम अपने विचार से लड़ रहे हैं।
हम्म।
ये लड़ाई जारी रहेगी, इसमें एक रुपया का खर्चा नहीं है और कोई दबाव नहीं है और किसी राजनीतिक दल के प्रति कोई मजबूरी वाला ये नहीं है।
हम्म।
लोगों के प्रति दायित्व है, उसका निर्वहन आज़ादी के साथ कर सकते हैं।
हम्म।
तो यही है, यही हमारी राजनीति है।
राइट सर, आपको साथ सर बात करके बहुत मज़ा आ रहा है मुझे। तो एक लास्ट क्वेश्चन ज़रूर मैं पूछना चाहूँगी जो कि अम, एकदम लीक से हटकर ही है।
हम्म।
अ, सर, हर बुक जिसको मैं सोचती हूँ कि ये बेस्ट होगी, ये बेस्ट होगी, पर सब पे एक के बाद एक बेस्ट सेलर लिखा रहता है, तो किसको बेस्ट माने सर?
बेस्ट सेलर एक, एक तरह का जो है कि चकमा है, एक सातिरगिरी है हिंदी की दुनिया का, जिसके चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए किसी को। बेस्ट सेलर यहाँ लोग दो चार सौ किताब में बेस्ट सेलर आपस में लड़ने झगड़ने लगते हैं। बेस्ट सेलर मतलब जितने लोग यहाँ मौजूद है उसमें से कौन बेस्ट, यही होगा हिंदी में।
हम्म।
यहाँ पाँच सौ का दुनिया है, पाँच सौ से पाँच हज़ार के बीच में ये लोग लड़ झगड़ के बेस्ट सेलर अपने को मान लेते हैं, चुन लेते हैं। उसके बाद अलग अलग संस्था आजकल बेस्ट सेलर घोषित करते हैं, तो उस संस्था में जो लोग बैठते हैं, चाय कॉफ़ी पीते हैं, जिनका जिससे दोस्ती है, वो बेस्ट सेलर होता है।
अच्छा।
कुछ अखबार बेस्ट सेलर घोषित करते हैं तो जो संपादक वगैरह से दोस्ती हो, जिससे बातचीत होता है, वो बेस्ट सेलर होता है।
हम्म।
पाठक जिसको पढ़ रहा है बेस्ट सेलर, वो आपको सोशल मीडिया पर दिख जाएगा,
हम्म।
या किसी के कमरे में जाइए तो मेज में दिख जाएगा, लाइब्रेरी के सेल्फ में दिख जाएगा। वो ऐसी किताबें हिंदी में बहुत कम है, आज के समय की किताबें नहीं।
हम्म।
तो मैं बेस्ट सेलर की बहस में नहीं पढ़ता, मैं तो कहता हूँ जो किसी बेस्ट सेलर को लाओ हिंदी का, उस बेस्ट सेलर का ईश्वर की कृपा से हम पाठक, पाठक इतने मिले हैं हम लोगों को कि हम लोगों के किताबों से उस बेस्ट सेलर की किताबों के बीच की दूरी होगी हमको लगता है सात आठ लाख कॉपी का, सात आठ लाख कॉपी, दस लाख बिक चुका है Dark Horse, वो आपको बेस्ट सेलर के लिस्ट में नहीं दिखेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कहने का मतलब ये है कि ये कोई हिंदी में बेस्ट सेलर जैसी कोई अवधारणा नहीं है।
हम्म।
कम से कम पचास हजार बिके तो बोलना चाहिए बेस्ट सेलर, वो है नहीं यहाँ।
हम्म। हम्म।
तो इसमें पढ़ना भी नहीं है नए लोगों को, आप लिखिए और पाठकों तक पहुंचिए,
हम्म। हम्म।
और जितना अधिक से अधिक पाठक जोड़ सके, बाकी जितना जोड़ पाइएगा रॉयल्टी से तय हो जाएगा कि आपका किताब कितना बिका।
हुँ।
हिंदी में रॉयल्टी दिखाने का ही चलन नहीं है ना, प्रकाशक दिखाता है, लेखक तो दिखा ही नहीं सकता, बेइज्जती महसूस होता है।
हुँ।
पता चला साढ़े तीन साल का रॉयल्टी आया है इकतीस सौ पचास रुपया, क्या करेगा लेखक, दलिद्र ही रहेगा, वही नकली दांत पर झोला में घूमेगा बेचारा, है ना।
हुँ।
तो यही बात है।
सर राइट।
तो बेस्ट सेलर की अवधारणा मुझे लगता है कि अभी हिंदी में पाठक तो हैं, अभी लगेगा एक दशक, तब आप कहिएगा कि हिंदी में बेस्ट सेलर आने लगे हैं।
हुँ।
थोड़ा अभ्यास होगा, थोड़ा किताबें पहुंचने दीजिए।
हुँ।
किताबों की पहुंच बढ़ी है इंटरनेट आने से, ये भी बात सही है।
हुँ।
इंटरनेट के आने से किताबों के पाठक बढ़े हैं।
हुँ। सर ये आप किताबों के नाम बड़े अतरंगी से अ, रखते हैं, तो ये नाम का क्या अर्थ है सर? अच्छा और हमेशा क्या नाम से ही डिसाइड होता है कि कितनी चर्चित रहेगी बुक और कितना उम, बिकेगी?
नाम रखने में थोड़ा ये सब खेल तो होता ही है कि नाम थोड़ा अपीलिंग हो।
हुँ। जैसे आपने लिखा dark horse, why dark and why horse?
नहीं, Dark Horse तो एक फ्रेज है, एक, एक, एक लोकोक्ति ही कह सकते हैं उसको आप लोग। भाई एक ऐसा घोड़ा जिस पर किसी ने दाव ना लगाया हो, एक कमजोर सा दिखने वाला घोड़ा जो आपको लग रहा है चल नहीं पाएगा, और अंत में वो सब चलने वालों को पीछे छोड़ के जीत जाता है, उसको Dark Horse कहते हैं।
Hmm.
तो सेंस क्रिएट करता है।
And what is aughad?
औघड़ का मतलब है कि औघड़ का मतलब है वो अघोर का अपभ्रंश है। अघोर मतलब घोर के विपरीत, घोर का मतलब अंधेरा, तो अघोर का मतलब उजाला।
हाँ। हाँ, ओके।
शिव शंकर को, बाबा भोलेनाथ को हम लोग अघोर कहते हैं, लेकिन हमारे समाज में अघोर का मतलब गंदा कह के दिखाया, अघोरी है जो कि खप्पड़ में कोका कोला पीते हो, है ना, नाइसिल पाउडर लगा लिए हो, भस्म लगा लिए हो, है, उसको अघोर कहते हैं यहाँ पर।
हुँ।
जो अंड बंड करता हुआ दिखेगा आपको रोड में सांप लपेट के, उसको कहेगा अघोर, अवघड़ है। नहीं, अवघड़ का मतलब जिसके माथे पर चंद्रमा है, जो उजाला लिए बैठा है, अघोर, घोर के विपरीत, अंधेरे के विपरीत, तो ये है अवघड़।
हुँ। हुँ।
तो उस उपन्यास में टोन है कि अंधेरे के खिलाफ एक लड़ाई, इसलिए औघड़ है उसका नाम।
हुँ। सर अ, शिव की बात चली है तो वो गाना और सुना दीजिए सर जो आपका शिव
और एक बासुकीनाथ के हमारे मंदिर में Jharkhand में एक गीत वहाँ प्रार्थना गाया जाता है और बहुत पॉपुलर है। उसको अलग अलग लोगों ने अपने अपने तरीके से गाया है। उसकी दो पंक्तियाँ में अपनी भाषा में, वहाँ की भाषा है अंगिका, अंग प्रदेश जो कर्ण की राजधानी हुआ करती थी कभी, है ना। और भागलपुर, चंपा नगरी, मुंगेर, वो जो इलाका है जो चंपा नगरी कहा जाता था मुंगेर, है ना, जो अंग प्रदेश की राजधानी होती थी चंपा, वो उस इलाके की भाषा है अंगिका, उस भाषा में है वो गीत। हाँ। हम्म, अरे बीमाला विभूति बाबा बारादा बहनावा से, लंबे लंबे लट लट कावे बाबा बासुकी, नीला बरन बाबा नीला बहनवा से लाले लाले लोचना घुमावे बाबा बासुकी। कि धाना धान्य दारुक बाना जहाँ बसे अपहरा, हर दुखिया के दुख सब हरे बाबा बासुकी। ये एक लंबा गीत है, है ना, तो मैंने उसको ये से कहा, तो ये बाबा बासुकीनाथ से एक आराधना वहाँ की जाती है, प्रार्थना, तो बहुत बहुत भक्ति भाव से वहाँ गाया जाता है, तो ये गीत है। तो ये है सब। बाकी हम लोग बुक के नाम पर थे, तो तीसरा यार जादूगर है, तो उसका भी एक सेंस है जो किताब के आखिरी में यार जादूगर, यानी कि कोई ऐसा कोई मायावी होगा, है ना, वो है।
यार जादू।
तो नामों का महत्व तो होता है, नाम ऐसे ही नहीं रखे जाते हैं।
हम्म।
रखने का तो अभी भी रख सकते हैं, छू के निकल गई मुझे बसंत की हवा, अब इतना लंबा नाम रखते हैं लोग, है ना। रेत पर ढूंढता रह गया मैं तुम्हारा नाम, तो इस तरह के भी नाम लोग रखते हैं, कहाँ हटाएंगे इतने बड़े किताब में।
हम्म।
तो समय तो, तो डी डी एल जी टाइप का बोलिएगा किताब का नाम, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, तो ऐसा नहीं है।
हाँ।
मैं थोड़ा एडजेक्टिव रखता हूँ, एडजेक्टिव मैं मेरा जो है कि मैं विशेषण इस्तेमाल करता हूँ।
हम्म।
Dark Horse, कोई है Dark Horse, औघड़ कि कोई है औघड़, यार जादूगर कि कोई है, उसकी विशेषता।
हम्म।
तो ये अपना अपना तरीका होता है, हर लेखकों का होता होगा।
सर, अम, हमारे हेड कैमरामैन को आपसे एक क्वेश्चन पूछना है सर। तो
सर मेरा एक सवाल है, आप जब भी किताब लिखते हैं तो उस किताब को वापस पढ़ के आपको कैसा फील होता है, एज अ writer या एज अ दर्शक?
हम्म जी बिल्कुल, आप <coughs> उसको एक writer के तौर पर, एक पाठक के तौर पर पढ़ते हैं हम लोग, तभी हम कहते हैं कि हमने एक ड्राफ्ट किया, दो ड्राफ्ट, तीन ड्राफ्ट, यानी कि लिखने के बाद उसको बार बार पढ़ना। <clears throat> लेकिन उसमें दादा एक बात है, ये अपने अच्छा सवाल पूछा है, क्योंकि होता क्या है कि कोई भी writer अपने पढ़े को आखिरी तक में अच्छा मान ही लेता है। वो मान लेता है कि मैंने वाल्मीकि के रूप में रामायण रच दिया। अब संसार अगर उसको ना समझ पाए तो ये संसार की निर्बलता है, उसकी <laughs> कमी है, मैंने तो सर्वश्रेष्ठ लिख दिया। तो इससे बचने का एक उपाय है, जैसे मैं जो उपाय अपनाता हूँ मेरे ऐसा writer, कि आपको कुछ लोगों से वो किताब पढ़वानी होती है। कुछ लोगों से मतलब कुछ लोग में बहुत चुन के, जैसे मेरा पहला पाठक मेरे पिता होते हैं, जिसको खांटी बाप कहते हैं हम लोग, डैड और पापा नहीं, बाप। बाप जब आपकी किताब पढ़ेंगे तो वो एक बार में कह सकते हैं कि यार तुमने कूड़ा लिखा, उठा के फेंक सकते हैं। अगर पिता ने कह दिया कि नहीं इसमें कुछ बात है, थोड़ा तुम अच्छा लिख रहे हो, तो एक बहुत हिम्मत मिल जाता है फिर। और दूसरा विवाहित लोगों के लिए बता रहा हूँ कि पत्नी से पढ़वा लीजिए।
अगर पत्नी को आपकी किताब थोड़ी बहुत भी अच्छी लग गई तो इसका मतलब उसमें कुछ है। लेकिन ये बात पत्नियों पर लागू नहीं होता है। अगर कोई पत्नी किताब लिख रही है तो पति से ना पढ़वाए, क्योंकि आप कुछ भी लिखोगे पति आपको यही बोलेगा कि तुम हो गार्गी, तुम ही हो मैत्रेयी, तुमने जो लिखा संसार का सर्वश्रेष्ठ इसी किताब में है, इसलिए उस पर भरोसा मत कीजिएगा। लेकिन लड़कों के लिए है कि अगर वो अपने पिता और अपनी पत्नी से अगर पढ़वा के पास करवा ले तो मुझे लगता है कि वो ठीक रहता है। तो अपने लिखे को पढ़िए भी और अपने कुछ आलोचक से जो आपके शुभचिंतक हैं और आपकी आलोचना कर सकते हैं, आपका गुरु भी ऐसा हो सकता है, आपके शिक्षक भी ऐसे हो सकते हैं, तो उनसे मैं पढ़वाता हूँ दादा किताब, निश्चित रूप से पढ़वाता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने बहुत काम का सवाल पूछा था, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर प्रीफेस किससे लिखवाते सर आप?
प्रीफेस तो ब-, ब-, कई बार होता है कि अलग अलग किताबों की अलग अलग भूमिकाएं होती हैं, उसके मुफीद जो लोग आपके आसपास होते हैं आप उससे लिखवाते हैं।
हम्म।
मेरी दूसरी किताब, पहली किताब में कुछ है प्रीफेस, जो मेरे मित्र जो I S I P S हुए, कुछ जो नौकरी कर रहे हैं उनका है, उसमें लोक गायिका हिमालिनी अवस्थी जी उनका है, है ना।
हम्म। हम्म।
और औघड़ में किसी का नहीं है, यार जादूगर में भी किसी का नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो अलग अलग किताब की अलग अलग ज़रूरतें होती हैं, कई बार कोई लिखता भी है, कोई नहीं भी लिखता है। तो
सर कई बार क्या कुछ राइटर्स पैसे दे के भी लिखवा लेते सर?
लिखवाते होंगे हम। अभी तो हम लोग पूरे पॉडकास्ट में यही बात करते हैं, writer के पास पैसा नहीं है। अभी लोग <laughs> इतना पैसा लेके आने लगा, जो पैसा देके प्रीफेस लिखाने लगा, तो ये तो बहुत हाईली प्रोफेशनल हो गया। अभी मुझे नहीं लगता हिंदी उतनी दूर पहुंची है जो कि ये करवा ले, और ये करवाने का कोई फायदा नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
मतलब कंटेंट ही चलता है, पैकेजिंग नहीं चलता है।
हम्म।
पैकेजिंग एक दिन दो दिन, एक बार एक पाठक उठा लेगा, लेकिन वो पाठक जब बोलेगा किसी को कि ये पढ़ने लायक किताब है, तब किताब पहुंचेगी पाठकों तक।
हम्म।
इसलिए इंटरनेट पर प्रचार प्रसार ये सबसे फिल्म चल सकता है एक सप्ताह और फिर उतर जाएगा हॉल से।
हम्म।
किताब तो मेज पर चढ़ने में उसको टाइम लगता है, वो कंटेंट से चढ़ता है, और जब एक बार मेज पर टिक गया फिर उतरता नहीं है।
हम्म।
तो वो कंटेंट ही ले जाता है एक writer को आगे।
जी sir, तो thank you so much, हमें आपसे बात करके बहुत मज़ा आया और मेरी पूरी टीम को भी मज़ा आया आज शूट करके।
अरे बहुत बहुत धन्यवाद।
<laughs> तो थैंक यू सर, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप फिर से हमारे शो पे आएंगे एंड क्योंकि हमने इतना एंजॉय किया है, वैसे तो मन नहीं हो रहा है कि आपसे वार्तालाप हम अभी यहाँ पे विराम करें, बट देन नेक्स्ट टाइम हम we are looking forward to see you soon again.
बिल्कुल बिल्कुल, अरे बिल्कुल बिल्कुल,
Thank you so much, thank you for joining me sir, thank you sir.
बहुत बहुत धन्यवाद आपका मधु जी, जय हो, thank you.
आपके लिए छोटा तुलसी सैपलिंग।
अरे बिल्कुल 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 बिल्कुल, इसको जो है कि ले जाया जाएगा। अमूमन लोग पेड़ पौधा जहाँ लेते हैं वहीं रोप के चले जाते हैं, उसको हम लेके जाएंगे।
Ji sir, thank you sir.
<laughs> बहुत बहुत धन्यवाद।